Good morning students. So dear students, today we are going to start our next topic that is SSH, Secure Shell Protocol. देखिए, हमने FTP प्रोटोकॉल के बारे में अपने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था। प्रोटोकॉल के थ्रू हम server to client data transfer करते हैं, लेकिन वो डेटा आपका सिक्योर नहीं होता। ओके, ऐसे ही आपके काफ़ी सारे प्रोटोकॉल्स होते हैं जो डेटा को ट्रांसफ़र करने की इंफॉर्मेशन ट्रांसफ़र करने के लिए हमारी हेल्प तो करते हैं, लेकिन वो टोटली सिक्योर नहीं होते। ऐसी सिचुएशंस में हमें कुछ सिक्योर प्रोटोकॉल्स की नीड होते हैं, नीड होती है। ऐसा ही एक प्रोटोकॉल हमारे पास है S S H. S S H is a telnet like protocol. देखिए, अब टेलनेट प्रोटोकॉल क्या होता है? ये एक टेलनेट लाइक प्रोटोकॉल है आपका। एक्चुअली जो आपका टेलनेट प्रोटोकॉल है वो एक रिमोट लॉगिंग प्रोटोकॉल होता है, जिसकी हेल्प से आप अपने कंप्यूटर को, आप अपने पीसी को किसी अनदर, अ, पीसी या फिर लैपटॉप के ऊपर लॉगिन कर सकते हैं। SSH भी ऐसा ही एक प्रोटोकॉल है। SSH is remote logging protocol that is use to log into remote machine. Okay, and but इन दोनों में डिफरेंस क्या है? जब हम टेलनेट के थ्रू आपके कंप्यूटर को लॉगिन करते हैं तो वो आपका टोटली अनसिक्योर होता है, क्योंकि जब आप एक कंप्यूटर को किसी दूसरे कंप्यूटर के साथ अटैच करेंगे, मतलब उसके अंदर लॉगिन करेंगे, इस पीसी का कंप्लीट डेटा इस वाले पीसी के अंदर आएगा, तो ये टोटली आपका अनसिक्योर वे होगा। उसको सिक्योरली यूज़ करने के लिए हम यूज़ करेंगे आपके SSH प्रोटोकॉल का, सिक्योर शेल प्रोटोकॉल का। देखिए, SSH is telnet like protocol that is functionality but it is secure protocol compared to telnet. Okay, देखिए, जब हम रिमोट लॉगिन की हेल्प से आपके डेटा को क्लाइंट टू सर्वर भेजते हैं तो वो डेटा आपका कैसा होता है? अनक्रिप्टेड फॉर्म में होता है, अनइनक्रिप्टेड फॉर्म में होता है। ये देखिए, ये आपका इनक्रिप्टेड फॉर्म है और अनइनक्रिप्टेड फॉर्म होता है। अनइनक्रिप्टेड एंड डिक्रिप्टेड या फिर इनक्रिप्टेड फॉर्म क्या होता है? एनक्रिप्टेड और डिक्रिप्टेड फॉर्म क्या होती है आपकी? आपने व्हाट्सएप के अंदर देखा होगा, एग्जाम्पल के थ्रू समझा रहे हैं। जब हम व्हाट्सएप के थ्रू किसी पर्सन को मैसेज करते हैं तो उसके जस्ट स्टार्टिंग में फ्रंट में एक मैसेज आता है end to end encryption. That means to say कि जो मैसेज आप उस पर्सन को सेंड कर रहे हैं या फिर वो पर्सन जो आपको मैसेज सेंड करेगा वो आपका इनक्रिप्टेड है, वो आपका सेफ है, वो एक कोडिंग लैंग्वेज में है जिसको कोई अदर पर्सन ईजिली समझ नहीं पाएगा। वो होती है आपकी इनक्रिप्टेड फॉर्म। आपके सिंपल डेटा को change into the cipher text. Cipher text होता है आपका एक मार्किंग लैंग्वेज होती है, और जो लैंग्वेज आपकी हर पर्सन इजीली वे से समझ नहीं सकता, जो सिंबॉलिक लैंग्वेज आप उसको बोल सकते हैं।
क्लियर? तो देखिए SSH के थ्रू आपका डेटा क्या करेगा, इनक्रिप्टेड फॉर्म में ट्रांसफ़र होगा, जिसकी हेल्प से आपका जो डेटा है वो कोई भी पर्सन उसको ईजिली वे से रीड नहीं कर पाएगा। एंड इस काम के लिए ये कौन-कौन से प्रोटोकॉल्स को यूज़ करता है? It will be use SCP and SFTP. SCP means secure copy and SFTP secure file transfer protocol. FTP हमने रीड किया था, जो डेटा को ट्रांसफ़र तो करता है लेकिन सिक्योरली नहीं है। SFTP वो प्रोटोकॉल है जो आपके डेटा को सिक्योरली वे से ट्रांसफ़र करता है। अब देखिए डेटा कैसे ट्रांसफ़र किया जाता है एस एस से, SSH से, उसकी कुछ सिग्निफिकेंस है, उनको हम देख लेते हैं। The traditional internet protocol like the Telnet, FTP, even email also are not secure. ये जितने भी प्रोटोकॉल्स अभी हमने यहाँ पर रीड किए हैं, टेलनेट, FTP और ईमेल, ये डेटा तो ट्रांसफ़र करते हैं, डेटा तो आपका one to another, uh, client and server को ये सेंड करते हैं, लेकिन ये डेटा आपका कैसा होता है, अनसिक्योर होता है। अब इस डेटा को हम सिक्योर करने के लिए ही यूज़ करते हैं आपके SSH protocol का। देखिए जब ये डेटा आप भेजते हैं किसी एक पर्सन से दूसरे पर्सन के पास, तो बीच में कोई भी पर्सन इसको रीड कर सकता है एंड कोई भी हैकर ही कर सकता है। अगर ये डेटा आपका अनइनक्रिप्टेड फॉर्म में है तो वो डेटा रीडेबल है टू एवरी पर्सन, लेकिन अगर हम उसको इनक्रिप्टेड फॉर्म में कर देंगे, मतलब कोडिंग फॉर्म में कर देंगे, तो वो डेटा हर एक पर्सन रीड नहीं कर पाएगा। और ऐसा हमें क्यों करना पड़ा, पड़ता है, उसका एक एग्जाम्पल समझिए। If you are traveling to a destination, then the rather than taking one road directly to destination, you use the several connecting roads to reach destination. That means to say, अगर मान लो आपको कहीं पे भी जाना है, फॉर एग्जांपल ये आपका घर है और आपको इस सिटी के अंदर जाना है, नारनौल टू रेवाड़ी, या फिर कोई अनदर सिटी, मान लो नारनौल टू कुरुक्षेत्रा या गुड़गांव, कहीं भी आप दूर की सिटी ले लीजिए। आपने यहाँ से और यहाँ तक का जो भी आपका रास्ता कंप्लीट करना है, क्या यहाँ से और यहाँ तक का ओनली एक ही रास्ता है, मतलब एक ही रोड के थ्रू आप जा सकते हैं? नो। यहाँ से और यहाँ तक पहुँचने के लिए आपके पास अलग-अलग रूट होंगे, अलग-अलग रास्ते होंगे, तो आप किसी भी रोड का यूज कर सकते हैं। यस, अगर मान लो आप यहाँ तक जाएँगे, हो सकता है एक आपका डायरेक्ट हो, एक आपका जो किसी गाँव में से होके निकलता हो, एक आपका जो, अ, वाया पानीपत के थ्रू जा सकता है, एक वाया जींद के थ्रू जा सकता है, मतलब ये अलग-अलग जो आपकी सिटीज है उनके बिटवीन ये जा सकता है। इसी तरह से जो आपका डेटा होता है, जब हम अपने डेटा को one server to another server transfer करते हैं या वन क्लाइंट टू सर्वर हम उसको रिक्वेस्ट सेंड करते हैं, तो आपका जो डेटा है वो काफ़ी सारी मशीन्स से, काफ़ी सारे सर्वर से होके निकलता है। और इसके बीच में मान लो ये पहले यहाँ जाता है आपका डेटा, उसके बाद यहाँ एक दूसरा सर्वर बैठा है, उसके यहाँ जाएगा, फिर नेक्स्ट ये यहाँ जाएगा और लास्ट में ये आपका जो मेन वहाँ पर पहुँचेगा। तो इसलिए जो बीच में इतना सारा ये रास्ता तय करेगा, वहाँ पर क्या होगा, आपको कोई भी हैकर।
हैकर इजीली से हैक कर सकता है। इसलिए हम अपने डेटा को सेफली वे से भेजेंगे, आपके डेटा को कोडिंग लैंग्वेज में कन्वर्ट करके, मतलब इनक्रिप्टेड लैंग्वेज के अंदर कन्वर्ट करके। तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे आपके SSH प्रोटोकॉल का। क्लियर? सो SSH आपको समझ आ गया, ये आपका एक सिक्योर कनेक्शन है जिसके थ्रू आपका जो डेटा है वो इन इनक्रिप्टेड फॉर्म के अंदर पहुंच जाता है। Done. Next one is SCP। अब आपको मैंने बताया था जो SSH है वो दो प्रोटोकॉल्स को यूज़ करता है, एक आपका SCP और एक आपका SFTP। SCP secure copy, जो आपके डेटा को सिक्योरली कॉपी करके दूसरे पर्सन के पास या दूसरी जो मशीन है, जो, जो सर्वर है आपका, उसके पास ये भेजता है। There are the protocol that allow to copy files between the two servers or two connected machines over internet. SCP is secure copy. On such protocol, okay, is one as such protocol. The SCP protocol allow you to transmit files from one machine to another over the internet with the encrypted benefits of SSH. Okay, इसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। SCP secure copy होती है आपके प्रोटो सिक्योर कॉपी प्रोटोकॉल्स होता है जो आपकी फाइल्स को, आपके डॉक्यूमेंट्स को, आपके डेटा को one server to another server एक एनक्रिप्टेड फॉर्म में कन्वर्ट करेगा, उस डेटा की कॉपी बना के आपके पास भेज देगा। लेकिन वो जो कॉपी होगी वो आपकी कैसी होगी? सिक्योर कॉपी होगी, इनक्रिप्टेड फॉर्म के अंदर होगी। Next is SFTP, secure file transfer protocol. ये बिल्कुल आपका एफटीपी के जैसा है। जैसे आपका एफटीपी में आपको एक क्लाइंट की नीड होती है एंड एक आपको सर्वर की नीड होती है, उन दोनों के थ्रू ही हम अपने डेटा को सेंड कर सकते हैं। Same as it is SFTP के भी थ्रू होगा, लेकिन SFTP जो डेटा ट्रैवलिंग करेगा वो डेटा ट्रैवलिंग आपका इनक्रिप्टेड फॉर्म में होगा, उसको कोई भी ईजिली वे से स्टील नहीं कर सकता, उसको कोई भी चुरा नहीं सकता। ओके, अगर हम STP के थ्रू डेटा को यूज़ करेंगे, डेटा को ट्रैवल करवाएंगे, तो it can be easily stolen by everyone, और ये किसी के, किसी भी पर्सन के थ्रू ईजिली चुराया जा सकता है, कोई भी हैकर इसे हैक कर सकता है। लेकिन अगर हम SFTP protocol का यूज़ करेंगे तो उसके थ्रू आपका जो डेटा है वो टोटली सिक्योर होगा। Clear? So dear students, read these topics and next topic हम अपने नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you.